इस वीडियो को अगर आपने पूरा सुना तो मैं ये बिल्कुल गारंटी देता हूं कि धर्म परिवर्तन करवाने वाले उस व्यक्ति को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। स्वेच्छा से मैं मुस्लिम हूं, हिंदू बनना चाहता हूं या किसी अन्य धर्म में जाना चाहता हूं, मेरा धर्म परिवर्तन करने की मेरी इच्छा है और मैं उसके बाद से शादी करना चाहता हूं। व्यक्ति से प्रेम करते हो जो कि किसी और रिलीजन से है कि इंटर रिलीजन मैरिज कैसे कर सकते। हाई कोर्ट ने भी इस पे बोला है कि भाई दो धर्मों के लोगों को शादी करने से रोका नहीं जा सकता। नमस्कार दोस्तों, lead India lawassociates यानी लीला के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है hindu muslim marriage को लेकर के, इंटर रिलीजन मैरिज को लेकर के। आपके हर एक वीडियो में यही कमेंट होता है कि सर हिंदू मुस्लिम पे कोई वीडियो बना दो। आपने रोते हुए इतने इमोजी डाल दिए कि मेरे को विवश होना पड़ा कि इस टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं। और आज की इस वीडियो को अगर आपने पूरा सुना तो मैं ये बिल्कुल गारंटी देता हूं कि आप समझ जाएंगे कि hindu muslim shadi कैसे हो सकती है और यदि नहीं हो पा रही है तो क्या वजह है। देखिए, देश के कुछ हिस्सों में कुछ राज्यों ने एक कानून बनाया और कानून बना करके धर्म परिवर्तन पर रोक लगा दिया। गाहे बगाहे आप बहुत सारे ऐसी खबरें, बहुत सारी ऐसी खबरें सुन लेते होंगे जिसमें यह बताया जाता है कि धर्म परिवर्तन करवाने वाले उस व्यक्ति को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और बहुत सारी इसको बहुत सारी चीजों से जोड़ दिया जाता है। अब ऐसे में कई लोग जो कि मैरिजेज करा रहे हैं या पुरोहित हैं, पंडित हैं, वो शादी करा रहे हैं या मौलवी हैं, वो शादी करा रहे हैं, और यदि उनके पास में कोई कपल जाते हैं और वो ये कहते हैं कि मैं स्वेच्छा से मैं मुस्लिम हूँ, हिंदू बनना चाहता हूँ या किसी अन्य धर्म में जाना चाहता हूँ, तो मेरा धर्म परिवर्तन करने की मेरी इच्छा है और मैं उसके बाद से शादी करना चाहता हूँ। ये तो बिल्कुल स्वेच्छा से करने की इच्छा हो तो कोई कानून पहले नहीं था और इजीली ये हो सकता था। लेकिन कुछ राज्यों ने जब ऐसा कानून बना दिया तो उसके बाद से कई लोग डरने लगे, शादी कराने वाले डरने लगे। डरने की वजह भी है क्योंकि मान लीजिए कि दिल्ली में ऐसा कोई कानून नहीं है, कोई प्रतिबंध नहीं है कि hindu muslim shadi नहीं हो सकती या फिर जो आ, कोई धर्म परिवर्तन नहीं हो सकता। लेकिन मान लीजिए कि यूपी का कोई कपल, एमपी का कोई कपल दिल्ली आता है और वो अलग-अलग धर्म का व्यक्ति है, वो ये कहता है कि हम धर्म परिवर्तन करेंगे और किसी भी तरीके से, चाहे निकाह करें या हिंदू रीति रिवाज से शादी करें, हम करना चाहते हैं। तो कल एमपी की पुलिस आ जाएगी और या फिर यूपी की पुलिस आ जाएगी और ये बोलेगी कि हमारे यहाँ का लॉ ये कहते हैं कि यदि आपको धर्म परिवर्तन करना है तो आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास अप्लाई करके 60 दिन के अंदर आपको बताना होगा कि वजह क्या है। अगर वो संतुष्ट होंगे उसके बाद ही धर्म परिवर्तन हो सकता है, ऐसा कानून है। यदि आप फिर भी अगर आपने धर्म परिवर्तन कर लिया तो इसके लिए जो है वो एज पर लॉ प्रोसिक्यूट करेंगे। अब क्वेश्चन ये है कि कौन जाएगा इस लफड़े में फंसने के लिए। इसी वजह से कई लोग इस तरह की शादियां नहीं करा रहे। रजिस्ट्रेशन हो रहा है अभी भी, हिंदू मुस्लिम कपल अगर हो, उनकी शादी अगर हुई हो तो कोर्ट में रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। यदि आपने पहले से कहीं से धर्म परिवर्तन किया हुआ है तो आपका उसके बेसिस पे निकाह या मैरिज हो सकता है और मैरिज होने के बाद से रजिस्ट्रेशन भी हो सकता है। यह सब कुछ हो रहा है, लेकिन डरने के पीछे की वजह यह है। अब इसी में कुछ गोरख धंधे करने वाले या गलत तरीके से काम करने वालों के अच्छे दिन आ गए हैं। कैसे अच्छे दिन आ गए हैं? क्योंकि वो ये सोच रहे हैं कि भाई यही समय है जहां मैं फर्जी सर्टिफिकेट बना करके कपल को दे दूं और बोलूं कि आपका धर्म परिवर्तन हो गया, सर्टिफिकेट पे नाम, एड्रेस जो कि जिसने कराया वो सब कुछ फर्जी। तो अब ये ये लोग जो है इनकी दुकान अच्छे से चल रही है और खुल भी गई है। मैं आपसे ये कहूंगा कि अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति से प्रेम करते हो जो कि किसी और रिलीजन से है तो आप थोड़ा इंतजार करो, थोड़ा क्लियरिटी होने दो। और कोई जरूरी नहीं है कि एकदम जल्दबाजी में कहीं भी आप जा करके डेस्परेट होकर के या ये सोच के कि अब जिंदगी में कभी हिंदू मुस्लिम या किसी अन्य धर्म में शादी नहीं हो सकती, ऐसा नहीं है। आप थोड़ा रुको और रुक करके देखो, स्थिति का को समझो और सही जगह से शादी करो। ये अभी थोड़ा सा ये प्रॉब्लम जब हट जाएगा उसके बाद से शादी हो सकती है। हम खुद आपको बताएंगे कि इंटर रिलीजन मैरिज कैसे कर सकते हैं। लेकिन अगर किसी को अभी तत्काल ही करना हो तो Special Marriage Act का भी ऑप्शन ओपन है। हालांकि मैंने पिछले वीडियोस में भी बताया कि उनमें कई सारी कमियां हैं, घर पे नोटिस जाने का खतरा है, बवाल दंगा होने के खतरा है, क्योंकि दो धर्म के लोग हैं, नोटिस बोर्ड पे चिपका देंगे, घर पे भी नोटिस जाएगा, सबको पता चल जाएगा, शादी तो होगी नहीं बल्कि एक अन्य मामला ही बन जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। हाई कोर्ट ने भी इस पे बोला है कि भाई दो धर्मों के लोगों को शादी करने से रोका नहीं जा सकता, बावजूद इसके गवर्नमेंट ने अभी कोई स्टेप नहीं लिया है, जिसकी वजह से अभी भी इस तरह की शादियां नहीं हो रही। मैं आपसे ये बोलूंगा कि अगर आप अंतर्धार्मिक शादी करना चाहते हैं, दो धर्मों के बीच में शादी करना चाहते हैं, तो आपको थोड़ा इंतजार करना चाहिए, नए अपडेट्स का वेट करना चाहिए। मुझे लगता है जल्दी ही आपको इस पे अपडेट मिल जाएगा और जैसे ही आपको अपडेट मिलेगा, आएगा, मैं आपको जरूर बताऊंगा। फिर आपको अपने मैरिजेज करना चाहिए। एक तो ये हो गया। दूसरा चीज, अगर आपको इसके बारे में कोई भी इंक्वायरी करनी है तो अब हमारा कॉल करने का समय बदल गया है, यानी हमारे पास में आप सुबह 9 बजे से लेके शाम को 8 बजे तक आप कॉल कर सकते हैं और ये मंडे टू सैटरडे कॉल कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।